Hello friends, welcome to this channel. So guys, जैसे कि आपको पता है कि NEET 2020 का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है और सभी स्टूडेंट्स ने अपने रैंक्स और मार्क्स चेक कर लिए हैं। सो, दोस्तों, इस वीडियो में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके मार्क्स आ रहे हैं 550 से 600 या जिनके मार्क्स आ रहे हैं 500 से 600 के बीच में, कि अब वो सोच रहे हैं कि इतने सारे स्टूडेंट्स के 600 से ऊपर मार्क्स आ गए, क्या हमें एमबीबीएस कॉलेज मिलेगा, क्या हमें govt college मिलेगा, मिलेगा तो हमें किस कोटा से मिलेगा, क्या हमें किस काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना चाहिए, हमें राउंड वन के लिए जाना चाहिए या राउंड टू के लिए ना जाना चाहिए, या क्या हमें मॉपअप राउंड का वेट करना चाहिए, क्या हमें दोबारा से प्रिपरेशन करनी चाहिए। इन सभी क्वेश्चनों का जवाब देने के लिए दोस्तों मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाई है। मैंने पूरा एनालिसिस किया है, 2019 से कंपैरिजन किया है और आपको मैं कुछ फैक्ट हैं जो मेरे पास फैक्ट हैं छोटे, लेकिन आपको मैं कुछ फैक्ट दिखाऊंगा, उसके फैक्ट के हिसाब से आपको इन सब चीज़ों को आंसर इसी वीडियो में मिल जाएगा। सो, दोस्तों ये वीडियो मैंने पहले बताया कि जैसे आप सामने स्क्रीन पे देख पाते हो कि जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स 556, 600 के मार्क्स में बीच में मार्क्स आ रहे हैं एंड दे आर आस्किंग कि will I get a government college, will मेरे मार्क्स 585 हैं, मुझे क्या govt college मिलेगा, मेरे मार्क्स 560 हैं, मैं एससी कैटेगरी से हूँ, मैं तेलंगाना से हूँ, या मेरे मार्क्स 590 है, मैं जम्मू कश्मीर से हूँ, क्या मुझे govt college मिलेगा, या मेरे मार्क्स 590 है, मैं तमिलनाडु से हूँ, मुझे govt college मिलेगा। So these kind of questions के आंसर करने के लिए basically I made this kind of video for you. So you will get all kind of answer in this video guys. So first I will show you some comparison, then we will discuss about the stats. So दोस्तों मैंने कुछ डेटा तैयार किया है जो आप सामने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, NEET cut off comparison of 2019 and 20। ये जी हाँ दोस्तों, मैं आपको खुद मार्क्स के हिसाब से दिखाऊंगा कि आपको किस साल रिजल्ट में क्या इम्पैक्ट आया है। सो दोस्तों जैसे कि मैंने आपके सामने स्क्रीन पे ओपन कर रखा है, आप देख सकते हो मैंने 2019 और 20 के मार्क्स जो लिखे हुए हैं। तो 2019 में मैंने क्या कर रखा है, दो कॉलम बना रखे हैं, मार्क्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो ये डेटा जो मैंने कलेक्ट किया उसके बेसिस पे है, इसमें थोड़े से करेक्शंस हो सकते हैं, सो थोड़ा वेरिएशंस हो सकता है, बट आपको एक बहुत बड़ा इससे जजमेंट आपको सामने दिखाऊंगा। 2019 में क्या हुआ था कि 701 पे टॉपर था, तो 651 से 701 के बीच में लगभग 1030 स्टूडेंट थे, 1030 स्टूडेंट थे 651 मार्क्स से 701 के बीच में, जबकि वो ही 651 से 720 में इस बार दोस्तों अगर आप देखोगे तो लगभग 2000 से भी ऊपर बच्चे हैं। मतलब आप मानोगे तो लगभग ये काउंट 3000 के अप्रॉक्स है, 3000 भी मैं बोलूँगा कि ये 4000 के अप्रॉक्स है, क्योंकि और अगला देखोगे 620 से 701 के बीच में 2019 में 3500 के आसपास बच्चे थे, इस बार 625 से और छः सौ, 720 के बीच में जो बच्चे आए हैं दोस्तों लगभग 10,000 के आसपास बच्चे हैं। ऐसे ही 600 से 701 के बीच में 2019 में 8,000 थे, तो इस बार 20,000। तो आप देखोगे लगभग हर काउंट में अगर आप किसी भी काउंट को देखोगे, सेम नंबर की एवरेज को यहाँ पे देखोगे तो लगभग बच्चे का टाइम 2 टाइम्स हो गया है। मतलब जहाँ बच्चे 1000 होने चाहिए थे वहाँ बच्चे 2000 हो गए हैं। उसी प्रकार नीचे देखते हैं दोस्तों 550 से हम बात करते हैं इस कैटेगरी, जहां हम कैटेगरी की बात कर रहे थे, 2019 में 550 मार्क्स पे 24,200 के अप्रॉक्स स्टूडेंट थे। वही स्टूडेंट 550 से 700 के बीच में, 720 के बीच में 47,000, मतलब 50,000 बच्चे ऐसे हैं जिनके साढ़े पाँच सौ से ऊपर मार्क्स हैं। तो ये मेरा एक अप्रॉक्सीमेशन है जो मैंने आपके सामने दिखाया। उसी तरह से 500 से 701 के बीच में 49,000 के अप्रॉक्स बच्चे थे 2019 में, और 500 से 700 के बीच में इस बार लगभग 1 लाख बच्चे हैं। तो आप देख रहे हो लगभग स्टेट डबल गया है, आप यहाँ पे पूरा देख सकते हो। तो लगभग 2 टाइम्स बच्चे यहाँ पे चले गए। मैं आपको एक दूसरा कंपैरिजन दिखाता हूँ दोस्तों। अभी इस साल अगर 2020 के रिजल्ट की बात करते हैं दोस्तों, 2020 के रिजल्ट की, ये 20 की रिजल्ट की अप्रॉक्स रैंक है। तो आप यहाँ पे देखोगे खुद कि लास्ट ईयर फाइव थाउ-, फाइव नाइन्टी मार्क्स पे ten thousand A I R rank आई थी, ए I R ten thousand आई थी 2019 में। अगर, अगर अब हम दोस्तों इस एनालिसिस को देखते हैं तो इस साल देखो 590 पे 24,000 रैंक आई है, मतलब 2 टाइम्स रैंक में इंक्रीमेंट हुआ है। ये बहुत बड़ा इसमें चेंज हुआ है। उससे क्या हो रहा है कि लास्ट ईयर जहां बच्चे पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ पैंसठ के आसपास का, काफ़ी कॉलेज में उनको एम बी बी एस मिला था, अब लोग सोच रहे हैं कि 600 मार्क्स पे भी मिलना टफ है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आपके मार्क्स 550 से और 600 के बीच में हैं तो आपको राउंड 1 में कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, राउंड 1 में आपको कोई कॉलेज नहीं मिल सकता। अब मैं बात करता हूँ आपको राउंड 2 में। राउंड 2 की काउंसलिंग में आपको पार्टिसिपेट करना है और आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना स्टेट कोटा के ऊपर कि आपके स्टेट में बच्चों के मार्क्स कैसे आए हैं। मैंने पहले ही बोला था कि स्टेट में कुछ ही स्टेट्स होते हैं जिनमें बच्चे बहुत ज़्यादा मार्क्स लेके आते हैं। बाकी स्टेट्स में बात करता हूँ, जैसे मैं अभी बात करूँ तमिलनाडु की बात करूँ, if I talk about Orissa, if I talk about Andhra Pradesh, if I talk about Kerala, so इसमें क्या होता है ज़्यादा टॉप मार्क्स वाले स्टूडेंट्स कम होते हैं। तो उसमें आपको क्या होगा कि काफ़ी आपका जो, जो बाकी के स्टेट्स हैं, जैसे मैं बात करूँ दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी, इसमें काफ़ी बच्चों के मार्क्स आए हैं। तो आपको स्टेट कोटा का जो 85% रिजर्वेशन है उस पर टेक केयर करने की ज़रूरत है। आपको ये, आप सबसे बड़ा फैक्टर आप लोगों के लिए क्या हो गया कि आपको 85% कोटा में, स्टेट कोटा में आपके स्टेट में बच्चों के कैसे मार्क्स आ रहे हैं। अगर आपके स्टेट में बच्चों के आप जैसे मार्क्स आ रहे हैं, so you can get a college at 595 also, 600 also. But अगर ऐसा नहीं होता तो आपके लिए एक टफ कंपटीशन होगा, फिर आपको ड्रॉप लेना पड़ेगा। तो ये तो था दोस्तों फैक्ट की बात कि आपको सबसे पहले राउंड आपका जो चांसेस बनते हैं राउंड 2 में बनते हैं। राउंड 2 में किस में, स्टेट कोटा का जो भी कोटा होता है उसमें बनते हैं। और जो तीसरा चीज़ है दोस्तों मॉपअप राउंड, उसके बारे में बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। अभी क्या बच्चा है, प्रॉब्लम कहाँ होगी कि जिन बच्चों की रैंक 12,000 से, जिनकी 15,000 से 18,000 के बीच में रैंक है, उन बच्चों को श्योरिटी नहीं है कि उनका होगा, लेकिन मैं उनको अश्योरेंस देना चाहता हूँ कि उनका 100% M B B S college, government college मिल जाएगा, उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और जिनके 550 से 600 है उनको बेसिकली सेकंड राउंड और स्टेट कोटा के बेसिस पे और के बीच में ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि काउंसलिंग नौ अक्टूबर के लास्ट वीक में स्टार्ट होने वाली है और राउंड टू की काउंसलिंग सेकंड वीक ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो जाएगी। तो फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर और लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर में फर्स्ट राउंड स्टार्ट होगा और उसके बाद सेकंड वीक ऑफ नवंबर में आपका राउंड टू स्टार्ट हो जाएगा। तब तक के लिए मैं क्या करूँगा, आपकी सारे स्टैट निकालूंगा कि किस कॉलेज में किस स्टेट में आपका कौन सा फिटमेंट बैठता है, जहाँ पे आपकी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, उस हिसाब से अपनी चॉइस लॉक करें। बिना सोचे समझे आपके मार्क्स पे आप सीधा सीधा चॉइस लॉक ना करें, क्योंकि इस बार आपका जो स्टेट कोटा ही है वो ही आपको एमबीबीएस की सीटें दिला सकता है। तो दोस्तों ये था फैक्ट जो मैंने आपके सामने दिखाया। चलते हैं अपनी उसी सीट पे। तो दोस्तों आपने देख लिया होगा कि 2019 और 20 में कितना बुरा हाल हुआ है। 2000 मतलब जहाँ पे चौबीस चौबीस हज़ार बच्चे थे वहाँ पे पूरे पूरे फोर्टी सेवन थाउजेंड बच्चों का इंक्रीमेंट हुआ है, मतलब लगभग टू टाइम्स बच्चे बढ़ गए हैं। तो उसके वजह से क्या होगा कि बहुत जल्दी एटीन थाउजेंड के अंदर अंदर AIQ की रैंक सारी ख़त्म हो जाएंगी एमबीबीएस कोटा के लिए। आपको बता देता हूँ एटीन थाउजेंड के अंदर इसमें होगा क्या, लास्ट ईयर ट्वेल्व से फोर्टीन गया था, लेकिन इस बार एम्स की सीटें इंक्लूड होने की वजह से ये लोग सिक्सटीन सेवनटीन तक जाएगा। उसके बाद कुछ बच्चे अपने स्टेट के कॉलेज प्रेफर करेंगे तो AIQ में कुछ सीटें बच्चों को मिल सकती है। तो अभी तक था ये अपडेट। जैसे ही मुझे कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको अपना एक्सपेक्टेशन का जानना है तो जस्ट कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट करो, ताकि मैं आपको रिप्लाई करके ये बता दूंगा कि आप क्या किस सेफ आप सेफ जोन में हो या नहीं। थैंक यू दोस्तों, all the best for results.